तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ बातचीत करने जा रहे हैं एक डैशबोर्ड में। हम आपके साथ एक डैशबोर्ड आपके साथ बनाने जा रहे हैं। एक बहुत ही अच्छा डैशबोर्ड है जो कि हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। ओके, डैशबोर्ड पूरी तरह से फॉर्मूले से होगा। तो सबसे पहले हम data को समझते हैं। data क्या है? data वही है जो मैं जनरली पिवट टेबल में इस्तेमाल करते हैं। ये हमारा सेल्स का data है, राइट? ये हमारा सेल्स का data है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। एक हमारा यहाँ पे होगा सपोर्ट, क्योंकि सपोर्ट होना जरूरी है, और एक हमारा होगा डैशबोर्ड। डैशबोर्ड में सबसे पहले मैं हेडिंग क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पे हमने इसको मर्ज कर दिया। अब यहाँ पे हम ले लेते हैं मंथली सेल्स समरी या डैशबोर्ड या जो भी लिखना चाहते हैं, और इसको साइड से करते हैं तो ठीक रहेगा सर। अंडरलाइन कर देते हैं और इसकी कलर हम ब्लू कर देते हैं। कलर तो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप क्या रखना चाहते हैं। और यहाँ पे हम एक प्रोडक्ट का फोटो लाना चाहते हैं। इंसर्ट this device. ये हम बना रहे हैं सिर्फ वन टाइम हमें मेहनत करना। हम रिपोर्ट जो बना रहे हैं रिपोर्ट, ये ऑटोमेटेड रिपोर्ट है, राइट सर? तो फर्स्ट टाइम इस तरह की मेहनत आपको करनी पड़ेगी, फिर इन फ्यूचर में धीरे धीरे आपको बस data अपडेट करना है, बाकी एवरीथिंग आपको अपडेट हो जाएगा। और यहाँ पे मेरा गोल और इसका ये देना चाहता हूँ कि आखिर टोटल सेल हुआ क्या और गोल क्या था।
Right sir. तो ये यहाँ हम सेट करना चाहते हैं। उसके लिए हम सपोर्ट system पे चलते हैं। <coughs> टोटल सेल्स जो है हमारा, यहाँ पे हमने सम कर लिया और यहाँ से उठाते हैं क्वांटिटी, ये हमारा टोटल सेल्स था। अब यहाँ पे आता है टारगेट, कि हमारा टारगेट कितना था। तो टारगेट अपने हिसाब से डाल दीजिए। मैं इसमें एक काम करता हूँ, 50,000 ऐड कर देता हूँ टारगेट के लिए। अब मुझे इस पे चार्ट्स बनाने हैं, समझे? तो हम इन दोनों को प्लस कर देते हैं यहाँ पे, और इन तीनों को सिलेक्ट करके हम यहाँ हमारे पास जो चार्ट होता है इसमें मैं ए वाली चार्ट बनाता हूँ। फिर इसको राइट क्लिक करता हूँ, इसको इस पर राइट क्लिक करता हूँ और जाता हूँ फॉर्मेट data सीरीज। सबसे पहले इसको हम 270 डिग्री के एंगल पे रोटेट करते हैं, तो इस तरह से आ जाएगा। इसको पेस्ट वैल्यू कर देते हैं, 2 लाख डाल देते सही रहेगा। देखिए ये नीचे 50% तो चाहिए ही चाहिए हमें। उसके बाद हमने इसको सेलेक्ट किया, राइट क्लिक, यहाँ फॉर्मेट में आते हैं,
Recording permission.
No fill कर देते हैं। जी जरूर जरूर, और इसकी कलर लेते हैं और फिल में हम सॉलिड ब्लैक कर देते हैं, सॉलिड फिल ब्लैक और बॉर्डर में नो लाइन। इसको सेलेक्ट करते हैं, सॉलिड फिल ब्लैक के जगह पे मैं इसको ग्रे करता हूँ, इसको भी नो लाइन करता हूँ। नीचे जो नंबरिंग आ रही है इसको डिलीट करता हूँ। ऊपर चार्ट टाइटल जो आता है इसमें मैं सिलेक्ट data और इसको हम ये सेलेक्ट कर लेते
माइक्रोफोन पहले ऑफ करिए, जो बोलना है।
हैं। एक सेकंड, सॉरी सर, इसको हम यहाँ रख देते हैं। उसके बाद ये जो इसको पकड़ के थोड़ा सा बड़ा करते हैं, इसको भी मैं बैकग्राउंड में नो फिल कर देता हूँ, सॉरी माफ़ कीजिएगा गलत हो गया, यहाँ पे सेलेक्ट करके नो फिल करता हूँ ताकि ये पीछे का जो एरिया है वो ना दिखे। और फिर इसको कट करके हम डैश वाले बोर्ड पे ले जाते हैं। अब ये फुल्ली तरह से ऑटोमेट हो गया है। जैसे चेंज सेल्स हमारा चेंज होगा ये भी अपने आप को चेंज कर लेगा। इसको साइज में मुझे यहाँ पे बैठाना है, थोड़ा सा छोटा बड़ा करके यहाँ पे, ठीक है सर। थोड़ा सा नीचे और करना होगा, ठीक है ठीक है, ज़्यादा छोटा नहीं करता। समझ में आया सर?
उसके बाद यहाँ पे हम जो है कंट्रीब्यूशन चाहते हैं। अब यहाँ पे सेम लोकेशंस में, यहाँ पे थोड़ा छोटा करता हूँ मैं इसको। अच्छा ये बॉर्डर दिख रहा है ना इसका, तो इसका मैं एक बार करता हूँ नो बॉर्डर, ताकि पता ना चलेगा ना। और फिर इतना ही बड़ा एरिया हम मैं यहाँ पे लेता हूँ। हाँ सुन जी, कोई बात, हाँ स्टार्ट कर दिए मैंने, ठीक ठीक ठीक। अब मैं यहाँ पे कंट्रीब्यूशन चाहता हूँ हमारे इसका प्रोडक्ट वाइज नहीं, सेल्स मोड वाइज। तो सपोर्ट में हम सेल्स मोड को यहाँ रखते हैं और यहाँ हम इसको रिमूव डुप्लीकेट कर देते हैं। लेकिन याद रखिए अगर आपका फिक्स नहीं है तो यहाँ पे समिफ का फॉर्मूला लगेगा। समिफ में हम लेंगे अपना रेंज, फिर लेते हैं अपना यहाँ से सेल्स मोड और फिर data पे जाते हैं यहाँ पे और नीचे की तरफ ड्रैग कर देते हैं और इसके ऊपर हम यहाँ पाई चार्ट लेते हैं। और पाई चार्ट को अगर अच्छा फॉर्मेट, माने आपको उतना टाइम नहीं है डिफाइन करने का, तो यहाँ से एक अच्छे फॉर्मेट में यहाँ से आप ले सकते हैं, जो फॉर्मेट आपको बेटर लगता है डायरेक्ट फॉर्मेट यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ से कट करता हूँ और डैशबोर्ड यहाँ पे ले जाता हूँ, तो यहाँ पे रखता हूँ। अब बोलेंगे सर इतना छोटा दिख ही नहीं रहा है, तो जो इस ऊपर जो हेडिंग आ रहा है ना, इस हेडिंग को यहाँ से हटा देता हूँ, बड़ा हो गया। और ये जो आता है इसको भी हटा देता हूँ। बट अब यहाँ पे दिक्कत आती है कि फिर पता कैसे चलेगा कि कौन किसका सेल्स है, तो उसके लिए भी हमारे पास है तरीका है, हम बताते हैं आपको। पहले इसको सेट करने दीजिए।
थोड़ा सा बड़ा कर दे तो बेटर रहेगा। इसके ऊपर हम यहाँ आते हैं, sorry, add data label, add data label, label आ गया। अब इसके ऊपर हम यहाँ पे इसके अंदर जाते हैं और वैल्यू को हटा के परसेंटेज डालते हैं क्योंकि परसेंटेज छोटा होता है। और कैटेगरी नेम, हाँ कैटेगरी नेम डाल देते हैं। और ये इसको थोड़ा सा डिफरेंट कलर चाहिए तो डिफरेंट कलर डाल सकते हैं। ब्लू ठीक है, हाँ नहीं ब्लू ठीक नहीं रहेगा, वाइट ही ठीक था। ओके सर, ये समझ में आ गई। तो हमने पहली टोटल नंबर ऑफ सेल्स पता की कि हमारा सेल्स क्या है, टारगेट के अकॉर्डिंग क्या सेल्स आ रहा है। फिर हमने यहाँ पे पता की कि हमारा कंट्रीब्यूशन क्या है। अब कंट्रीब्यूशन के बाद हम यहाँ पे अब यहाँ पे हमें कुछ फिगर्स चाहिए। मुझे अब यहाँ पे कुछ फिगर्स चाहिए। फिगर में जैसे कि हमें चाहिए यहाँ पे टोटल रेवेन्यू, तो इसको इस तरह से नहीं, हम यहाँ पे हेडिंग भी डालना चाहते हैं तो ऊपर मर्ज कर देते हैं, यहाँ पे लिखते हैं टोटल रेवेन्यू और फिर नीचे इसको मर्ज करते हैं। इसको सेलेक्ट करके हम उसको अंडरलाइन बॉर्डर भी दे सकते हैं। यहाँ पे सम इफ का फॉर्मूला हम लगा लेते हैं, सम इफ आते हैं, नहीं टोटल रेवेन्यू होता है सम इफ, और जनरली सम लगेगा फॉर्मूला सम। और सपोर्ट में आते हैं और हम यहाँ पे ओवरऑल हम यहाँ से रेवेन्यू ग्रांड टोटल को लेते हैं। अब इसको मिडल में करते हैं, सेंटर बोल्ड करते हैं, लेकिन इतना ये समझ में नहीं आ रहा है कि है क्या है। तो इसके ऊपर हम कस्टम फॉर्मेट याद होगा हमने बताया था आपको, कस्टम फॉर्मेट का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे हम देंगे हैश कॉमा, इसको 1000 में कन्वर्ट कर देते हैं। अब बेटर है, अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं।
सर रिकॉर्डिंग दे दीजिए।
जी हाँ जरूर जरूर।
अब देख लीजिए इस रिपोर्ट का दो पार्ट है, ठीक है ना सर। इस रिपोर्ट का टोटल दो पार्ट है। ये पहला पार्ट हम बना रहे हैं, फिर अगला पार्ट भी हम बनाएंगे जिसमें हम फिल्टर्स का इस्तेमाल करेंगे। तो आज हम पहली पार्ट कर रहे हैं, दूसरी क्लास में हम इसकी अगली पार्ट को करेंगे। फिर यहाँ पे हमने इसको भी बोल्ड कर देता हूँ, थोड़ा सा नहीं बड़ा करने की जरूरत नहीं है। इसको सिलेक्ट करता हूँ, अगेन मर्ज एंड अंडरलाइन, सिलेक्ट करते हैं, मर्ज करते हैं, इक्वल अगेन सम, और हम यहाँ से data से अपना टोटल कॉल जो हुआ उस कॉल्स को लेते हैं। इसकी जो फॉर्मेट है सेम फॉर्मेट हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं, इसको बोल्ड कर देते हैं। उसके बाद इसको और छोटा करते हैं, इसको यहाँ से मर्ज करते हैं। अब यहाँ पे हम एक कैलकुलेशन हमें करना है, सेल्स पर कॉल्स, मतलब कि इस इतनी क्वांटिटी, इतनी जो रेवेन्यू सेल किया गया है उसके लिए कितने इतने कॉल्स किए गए, तो पर कॉल मतलब पर सेल्स के लिए कितना कॉल किया गया। हमने गलती से हाँ, तो इसको सेलेक्ट करते हैं, मर्ज करते हैं, और यहाँ पे जस्ट क्या करना है, इसको डिवाइड कर देना है इससे इसे, और इसको थोड़ा सा इसको राउंड फिगर में लेना है। तो राउंड फिगर में यहाँ आप जो मर्ज किए हैं इसमें राउंड का फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, राउंड, और यहाँ पे हम कर देते हैं कॉमा 0, राउंड हो गया। हम इसको सेंट्रल करते हैं और इसको बोल्ड करते हैं और इसको बड़ा करते हैं, और इसको भी बोल्ड कर देते हैं, और इसे अंडर लाइन दे देते हैं। ये हो गया।
ये रेवेन्यू का हो गया। अब इसमें मुझे फॉर्मेट सेल में एक काम और करना है कि है यहाँ पे मुझे हैश देना है और यहाँ पे मतलब कि ये जो है रेवेन्यू का है। और उसी तरीके से मुझे यहाँ पे हमने मर्ज किया और यहाँ पे क्वांटिटी से सेम चीज कर देते हैं, यहाँ पे सेम। प्रॉब्लम है कि यहाँ पे क्वांटिटी का टोटल नहीं है, तो हमें यहाँ से क्वांटिटी का टोटल सम फॉर्मूले से अपने डेटाबेस से निकालना होगा ताकि हम डिवाइड कर सके। अब इसको डिवाइड कर देते हैं अपने कॉल से, ये आपका आ गया। अब इसमें हमने इसको हम दो डेसिमल प्लेसेस में हम यहाँ बिना फॉर्मूला लगाए भी कर सकते हैं।
सही है, दोनों चीज तो आप एक ही निकाल रहे हो, सेल्स पर कॉल पर मेथड अलग निकाल रहे हो दोनों का।
और मैं आपको समझाता हूँ क्या है। ये है आपकी यहाँ पे, अब आपको समझ में आ जाएगा 0.0 और यहाँ पे हमने कर देता हूँ TTY। समझ आया?
तो सर वो ये सेल्स पर क्वांटिटी लिखना होगा ना इसमें?
एक कॉल करने पे हमने 563 रुपये कमाए, राइट? और हमने उसके लिए 0 क्वांटिटी सेल की है। बात समझ आप?
सर हेडिंग सेल्स पर क्वांटिटी होगी ना इसमें?
क्या बोल रहे हैं?
इसकी जो हेडिंग आपने सेल्स पर कॉल लिखी है वो क्वांटिटी।
ये क्वांटिटी। अब फिर यहाँ पे रेवेन्यू करना पड़ेगा, हमने यहाँ पे ये लगा दिया ना रेवेन्यू एंड क्वांटिटी, थोड़ा अच्छा लग रहा है उससे बेटर, मैंने हेडिंग से अच्छा लग रहा है।
अच्छा,
क्यों? क्योंकि हेडिंग तो छोटा है ना सर, बात समझे कि नहीं?
ओके।
इसलिए
बोल पहले क्यों?
छोटा करते हैं। हाँ, ये तो हमारी हाईलाइट्स हो गया। अब चलिए कुछ और करते हैं इसमें। अब जैसे मुझे यहाँ पे डेट के हिसाब से, जो हमारा डेट है उस डेट के हिसाब से मुझे फ्लो चाहिए सर। यहाँ पे, यहाँ डेट के हिसाब से, डेट नहीं मंथ, मैं मंथ के साथ करना चाहूँगा, मंथ के हिसाब से। लेकिन ये बहुत ज़्यादा है तो एक काम करता हूँ ना मैं, एक ही आ गया 2 3 4, हाँ उसका उपाय है मेरे पास, मैं 12 ले लेता हूँ, दिसंबर। इसके लिए हम ये भी कर सकते हैं, इस पर आप पिवट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पिवट टेबल सपोर्ट में।
मैंने यहाँ पे डेट को रखा हूँ, डेट, और यहाँ पे हमने क्वांटिटी को रखा। लेकिन देखिए यहाँ पे दिक्कत हो रही है क्योंकि अगला जो टॉपिक हमारा हो वो अलग टॉपिक है, तो यहाँ पे हम डेट रखना सही नहीं समझते हैं, ये पिवट लगाना, क्योंकि अगली जो टॉपिक में हमें फॉर्मूले लगाने हैं सर, इसलिए यहाँ पे हम मंथली रिपोर्ट बना लेते हैं। data हमारा थोड़ा सा गड़बड़ था तो हमने data को सही कर लिया। मैं सपोर्ट में यहाँ पे जैन फेब मार्च कर देता हूँ, दिसंबर, यहाँ पे दिसंबर तक। फिलहाल मैं एक ही साल का data है तो एक ही साल लेता हूँ। अगर मल्टी ईयर का data होगा तो कुछ मुझे ईयर का ये देना होगा। तो यहाँ पे हम सम इफ का फॉर्मूला लगाते हैं, सम if, range में हम जाते हैं, हमने बोला रेंज। अब यहीं पे प्रॉब्लम है क्योंकि यहाँ जो है डेट नहीं है, दिख रहा है सर, मंथ नहीं है। तो क्या करेंगे इसके लिए सर? तो इसके लिए आप सम इफ वाली जो फॉर्मूले है उसको पढ़िए या फिर अपने data में चेंज कर दीजिए। ओके, हम यहाँ पे MMM कर देता हूँ, नीचे तक हम ड्रैग करते हैं। अब यहाँ पे हम
सर यहाँ पे वो दो बना के डेट रेंज का देके हम सम इफ भी तो लगा सकते हैं।
हाँ, तो मैं आपको क्या बोला हमने कि सम इफ वाली जो फॉर्मूला बताया था याद होगा, उसको इस्तेमाल कर ले या फिर अपना data में चेंज कर ले, एज पर your चॉइस होगा।
हम्म। हाँ। हाँ। अच्छा।
ठीक है, इसको सिलेक्ट किया और हमने यहाँ से एरिया चार्ट लिया, हमें चाहिए एरिया चार्ट, हमने एरिया चार्ट लिया। तो यहाँ से कट करता हूँ, सपोर्ट डैशबोर्ड में आता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। एक नीचे पेस्ट होना चाहिए और इसका फॉर्मेटिंग हम खुद फॉर्मेट कर लें या फिर हम अपने चार्ट डिजाइन पे जाएं और जो बेटर फॉर्मेट लग रहा है वो बेटर फॉर्मेट ले लें। चार्ट टाइटल यहाँ से मैं चेंज कर देता हूँ, ठीक है सर। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा मुझे एक और कंट्रीब्यूशन चाहिए, मुझे यहाँ पे कंपेयर करना है सर। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ तक लाना ना, यहाँ तक हमारा कंट्रीब्यूशन है, यहाँ पे अगला चार्ट आएगा। मुझे प्रोडक्ट और सेल्स मोड में, ये जो सेल्स मोड हमारे पास आ ही गया है, सेल्स मोड में हमारा सेल्स आ गया है। अब यहाँ पे हम जो है मंथ हम यहाँ पे रखते हैं, हमें मंथली दो वेबसाइट है हमारे पास, IPT India और सुजीत कुमार। इसकी मुझे कंपेयरिंग चाहिए कि किस साइट पे क्या सेल हुआ है। तो पेस्ट स्पेशल और पेस्ट स्पेशल में हमने इसको ट्रांसपोज कर देता हूँ। और यहाँ पे अब हम सम इफ नहीं लगाएंगे, सम इफ्स लगाएंगे क्योंकि हमारे पास दो क्राइटेरिया है। तो क्वांटिटी को हमने लिया, उसके बाद क्राइटेरिया 1 हमारा मंथ है, हमने इसको सेलेक्ट किया, डैशबोर्ड में आया, सॉरी इसमें सपोर्ट में आएगा ना, हाँ हमने मंथ को लिया। अब आता है क्राइटेरिया 2, क्राइटेरिया 2 हमारे पास साइट है, साइट को सिलेक्ट किया और सपोर्ट में हमने अपना साइट को ले लिया। अब नीचे इसको ड्रैग करना है तो हमें फ्रीज करना होगा, हमने इसको फ्रीज किया, हमने इसको फ्रीज किया। O2 ये है तो O2 का हमारा O freeze होगा, AP freeze होगा और P1 का 1 फ्रीज होगा। लिया और हमने इसको इस तरह से ट्रैक कर दिया। और यहाँ पे हेडिंग आप मंथ देना चाहो तो मंथ दे सकते हो, ये भी ऑटोमेटिक होगा, data चेंज होगा, अपने आप को चेंज कर देगा। फिर इस पर हम इंसर्ट करते हैं बट अपना चार्ट को, तो हमारा एक कंपेयरिंग चार्ट चाहिए, हमने इसको लिया, इसको कट करता हूँ, डैशबोर्ड पे डाल देता हूँ यहाँ। अब इसकी जो ये है हमारा कंट्रीब्यूशन चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं ठीक है सर। इसमें हम कुछ एक ट्रेंड लाइन भी देना चाहते हैं और ट्रेंड लाइन में हम एवरेज मूविंग देना चाहते हैं। इस पे भी हम सेम ट्रेंड लाइन देना चाहते हैं और इसको भी एवरेज मूविंग, तो दोनों का एवरेज हमें पता चलता रहे। और यहाँ एक छोटी सी दिक्कत हुई है कि ये देखिए इसको हमें नीचे तक बराबर करना पड़ेगा, हाँ, या फिर छोटा करना पड़ेगा। एक बाद में इसको और सही करेंगे हम, एक लाइन छोड़ते हैं। अभी यहाँ पे आते हैं नीचे। अब नीचे जो हमारा एक चाहिए कंट्रीब्यूशन, कंपेयरिंग हमें करना है सेल्स मोड में और सेम हमारा साइट के ऊपर। मान लीजिए तो ये जो कंपेयरिंग मंथ वाइज था ना, अब मुझे साइट वाइज करना, मतलब कि सेल्स मोड वाइज करना है। तो सेल्स मोड हमने यहाँ कॉपी कर रखा है, हमने यहाँ पे लिया और हमने यहाँ पे इसको कॉपी करके पेस्ट करता हूँ। ये जो फार्मूला हमने लगाया हुआ है सेम फार्मूला हम इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट करते हैं। लेकिन जीरो आया क्योंकि मंथ को हम इस जगह यहाँ रखेंगे और इसको IPT India रहेगा। सेल्स अब यहाँ पे हो गया, अभी जीरो है, लेकिन एक बार देख लेता हूँ मैं। हमें मंथ के जगह पे हमें देना है सेल्स को, मतलब क्यू के जगह पे सी देना है। तो दोबारा लगा भी सकते हैं, लेकिन हम लोग क्या है कि बराबर लगाते नहीं हैं, हम यहाँ पे सी कर देते हैं। गया, बाकी सब तो सेम ही था। यहाँ पे नीचे, और इसको सेलेक्ट करके हम इसमें इंसर्ट और एक बार चार्ट लेते हैं। अब ये ऐसा बार चार्ट ठीक रहेगा, कट किया, data में जाते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, चार्ट टाइटल यहाँ दे सकते हैं सेल्स मोड Sujeet VS। अब लास्ट चार्ट हम यहाँ रखना चाहते हैं।
लास्ट चार्ट में हम मंथली यहाँ पे जो समीफ है हमारा लगा, मंथली समीफ नहीं, हम यहाँ पे मंथली रेवेन्यू चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पे रेवेन्यू कर लिया है। रेवेन्यू किस में है हमारा, एंड कॉलम में है, नहीं टोटल है, ये तो टैक्स वगैरह थोड़ी देना है यहाँ पे एल कॉलम। तो हमें यहाँ पे जे के जगह पे एल कर देना है, कर दीजिए। और उसके बाद हम इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं कंट्रोल के साथ, क्योंकि हमें बीच में एज का चार्ट नहीं चाहिए। और यहाँ से हमने अपना एक चार्ट आता है हिस्टोग्राम चार्ट, इसकी भी एक ये बेटर है, इसको कट करते हैं और यहाँ पे प्लॉट करते हैं। ये मीटिंग 1 मिनट में ख़त्म होने वाला है, तो आप लोग इसको रीस्टार्ट कर रीज्वाइन कर लीजिएगा। वो 45 मिनट हो चुके हैं ना सर वो। और इसके ऊपर जो ये आ रहा है, राइट क्लिक करके हम जाते हैं format data level, number format में आते हैं और यहाँ पे हम देते हैं हैश कॉमा, ये दिखेगा, अच्छा दिखेगा इसलिए। ओके, अब मेरा रिपोर्ट बन चुका है। अब थोड़ा सा इसकी फॉर्मेटिंग की बारी है, 2 मिनट दीजिए, मैं फॉर्मेटिंग भी कर देता हूँ। ये थोड़ा सा हैंग हो गया है।
सॉरी, ओके, तो बढ़ते हैं आगे। अब ये हमारा बन चुका है। अब थोड़ा सा इसकी ये करनी है, फॉर्मेटिंग करनी है। जैसे हमें इसको सेलेक्ट करना है और इसको हमें यहाँ से ब्लैक नहीं, इसमें हम यहाँ पे ब्लू कलर मार लीजिए, मुझे देना है। आप कलर कुछ और भी चूज कर सकते हैं। फिर इसको सेलेक्ट करके हम यहाँ पे
बताओ तुझे।
ब्लू देना है, भी सेलेक्ट करके ब्लू देना है।
बाहर
एक रो ऊपर भी हमें ऐड करना है, सॉरी ये भी हमें
बाहर जाएंगे ज्यादा कुछ मेरी तो।
प्लीज म्यूट कर लीजिए। इस तरह के बॉर्डर देने पे क्या होता है, रिपोर्ट थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखता है, सेपरेटेड दिखता है, इसलिए इस तरह की चीज़ें की जाती है। लेकिन साइज अगर सबका सेम हो तो बेटर रहेगा। ये चीज़ें तो आप लोग भी अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद इसी लाइन को नीचे ले जाना है और हमें नीचे तक कलर करना है। ये जो बीच वाली लाइन है इसको लेना है हमें और इसको कलर करना है।
अब बोलेंगे कि ये थोड़ा सा बड़ा हो गया तो आप थोड़ा सा छोटा कर दीजिए। और फिर इस वाले लाइन को भी हमें कलर करना है। और ये जो बना है ये सेमी ऑटोमेटेड बना है, ठीक है ना। और ये जैसा रिपोर्ट हमें चाहिए वो बना है, लेकिन ये उतना परफेक्ट नहीं है। इसको परफेक्ट बनाना होता है, जो कि हम अगली क्लास में आपके साथ इस पर डिस्कस करेंगे। अगली क्लास में क्या डिस्कशन होगी मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि इसमें इस रिपोर्ट में आखिर कमी क्या है। शुभम जी, रिपोर्ट अच्छा बना है?
दादी से
हाँ सर ठीक है।
मस्ती करने का मिल जाता मैं दूध पिला रही थी, पिया।
हाँ, एक मिनट, मैंने इसको यहाँ से एक कर दिया। और रिपोर्ट का जो एक्स्ट्रा पार्ट है, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इसको हाइड कर देते हैं ताकि अजीब ना दिखे, इसलिए नीचे है इसको हाइड कर देते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं। हो गया सर। अब रिपोर्ट का पार्ट ही सिर्फ दिख रहा है, बाकी कुछ नहीं दिख रहा है, एकदम जैसे पावर पॉइंट इस पे पावर बीआई प्रोग्राम में दिखता है उस तरह से। और इसके पीछे का जो बैकग्राउंड है वो हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं। पेज लेआउट में एक मिनट, हेडिंग हटाना चाहते हैं तो हेडिंग भी हटा सकते हैं। ओके, अब ये रिपोर्ट आपका है। अब data कल के डेट में चेंज होता है तो आपका पूरा रिपोर्ट चेंज हो जाएगा। अब इसमें दिक्कत क्या क्या है, पहली चीज मुझे इस पे स्लाइसर चाहिए। स्लाइसर इन the sense कि अब ये ओवरऑल रिपोर्ट है। अब मुझे मान लीजिए मंथ वाइज यहाँ पे अगर हम दे बोले कि सेलेक्ट मंथ, और यहाँ हम आते हैं data में, data वैलिडेशन लगा देते हैं। स्लाइसर भी इस्तेमाल की जा सकती है, बटन्स भी इस्तेमाल की जा सकती है। ओके, मैं एक काम करता हूँ, बटन्स का यूज करता हूँ। मैं डेवलपर में आता हूँ, यहाँ पे डेवलपर में हमारे पास ये है कॉम्बो बटन। हम यहाँ कॉम्बो बॉक्स, इस कॉम्बो बॉक्स का इस्तेमाल हम करते हैं। Right click, control, 3D setting, input range में हमने सपोर्ट में गया और अपना मंथ को सिलेक्ट कर लिया। सेल लिंक हम सब इसमें ही आते हैं और यहाँ पे लिंक करते हैं।
अब यहाँ पे हमने इसमें कुछ एक बार मैं यहाँ पे एक करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे जैन ले लिया। अब सपोर्ट में यहाँ 1 आ गया, यहाँ पे हम देते हैं मंथ 1 के जगह पे हम यहाँ पे वी लुकअप नहीं, वी लुकअप नहीं, उसको क्या बोलेंगे, इन चूज कर सकते हैं। यहाँ पे नंबर देना पड़ेगा, then V lookup लगा सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करते हैं तो मंथली रिपोर्ट, यहाँ पे पूरा रिपोर्ट मंथली बनना चाहिए, समझे? या कोई और क्राइटेरिया अगर यहाँ पर है तो चलो ठीक है, जैसे नेम बाय मंथ को हटा के आप नेम कर लीजिए, नेम बाय जाना चाहिए, सिटी बाय जाना चाहिए, प्रोडक्ट बाय जाना चाहिए, तो उसको आपको करना है। तो ये चीज़ें आप इस डैशबोर्ड को, अभी क्या है सेमी ऑटोमेटेड है, पूरी तरह से ऑटोमेटेड नहीं हुआ है। अब आपको इसको फुल्ली ऑटोमेटेड करना है कि इसमें क्राइटेरिया आपको फिट करना है, समझे सर? तो ये भेज दूँ आपको मैं, हेलो, ये मैं आप लोगों को मेल कर देता हूँ, आप लोगों के ऊपर है कि आप इसको कैसे करते हैं आगे।